चंदा में तुम ही तो भरे हो चांदनी, सूरज में उजाला तुम्ही से, ये गगन है मगन, तुम ही तो दिए हो इसे तारे। भगवन ये जीवन तुम ही ना सवारोगे तो क्या कोई सवारे। ओ पालनहारे निर्गुण और न्यारे, तुमरे बिन हमरा कोनो नहीं। हमरी उलझन सुलझाओ भगवन, तुमरे बिन हमरा कोनो नहीं, तुमरे बिन हमरा कोनो नहीं।
जी अस्सलाम वालेकुम and welcome to north wheel dot com. मैं हूं अहमद फरीद राना और आज की ट्रैवल स्टोरी में हम आपको दिखाएंगे कटास राज के मंदिर।
सतह समंदर से बाईस सौ फुट बुलंद ज़िला chakwal की तहसील चुआ सैदन शाह के करीब वाक़ है katas raj mandar. Katas Raj जाने के लिए आपको कल्लर कहार मोटरवे से चौबीस किलोमीटर का सफ़र तय करना होता है। तीन सौ कबल मसीह में लिखी जाने वाली महाभारत में भी ख़ास तौर पर जिक्र मिलता है katas raj mandar का। हिंदुओं के चारों वेद भी यहीं पर लिखे गए। यहाँ एक खूबसूरत तालाब है जिसे हिंदू tears of shiva कहते हैं, यानी शिव के आंसू। हिंदुओं के नज़दीक ये चश्मा पवित्र है और उनके मुताबिक यहाँ नहाने से तमाम पाप धुल जाते हैं। कटास के मानी हैं बरसाती आंखें। हिंदू अकायद के मुताबिक शिवजी महाराज की पत्नी सती का देहांत हुआ तो महाराज उसके गम में इस कदर रोए कि उनके आंसुओं के बदौलत ये चश्मा वजूद में आया।
हम जब इस जगह को देखते हैं तो यही ख्याल आता है कि इस जगह को किसने आबाद किया होगा और इस वीरानी में उसके मकासद क्या थे। महाभारत में जिक्र मिलता है कि पांडवों ने इस जगह को सबसे पहले आबाद किया। उन्होंने अपनी जिला वतनी के बारह साल यहाँ गुजारे और इसी दौरान मंदिर की तामीर की। यहाँ छोटे बड़े बावन मंदिर मौजूद हैं, जिनमें ram mandir, hanuman mandir और शिव जी का मंदिर काबिले जिक्र हैं। सतघड़ा के सात मंदिर जो कि सबसे कदीम हैं, जहां पांडवों ने जिला वतनी के वक्त गुजारे। यहाँ पर उनकी गार भी मौजूद है जहां वो रहा करते थे और उनके बनाए हुए सात मंदिर भी। इमारतें चूने से बनाई गई हैं जो कि पंद्रह सौ साल से कायम दायम हैं। katas raj mandar जो एक यूनिवर्सिटी की हैसियत रखता था, जहां लोग दूर दूर से संस्कृत सीखने आया करते थे, जिनमें मशहूर जुग्राफिया दान अल-बैरूनी भी शामिल है। उन्होंने यहाँ संस्कृत भी सीखी और अपनी किताब किताबुल हिंद भी लिखी और जो ज़मीन के कुतर मापने का फार्मूला था वो भी यहीं बैठ कर दिया। हनुमान जी का मंदिर जो अपनी खूबसूरती में खुद एक मिसाल है, आज भी सैकड़ों साल गुजर जाने के बाद वैसे ही कायम दायम है। सिखों के नज़दीक भी ये बहुत पवित्र जगह है। कहा जाता है कि बाबा गुरु नानक भी यहाँ कुछ अरसे के लिए तशरीफ़ लाए थे, जिसकी वजह से सिख इस जगह को नानक निवास कहते हैं।
यहाँ हरि सिंह नलवा की हवेली भी मौजूद है, जो कि सिख अहद की याद दिलाती है। अठारह सौ एक में राजा रंजीत सिंह के दौर में ये हवेली बनवाई गई। यहाँ एक राजा अशोक के ज़माने का स्टूपा भी मौजूद है, जिसकी बुलंदी दो सौ फुट थी जब ये बिल्कुल ठीक था। अगर इन जगहों की सही तरीके से तवज्जो की जाए तो हमारे मुल्क में मजहबी सियाहत के लिए बहुत पोटेंशियल है। इजाज़त दीजिए अहमद फरीद राना को, मिलते हैं ट्रैवल स्टोरी में किसी और नई जगह, किसी और नए मौजू के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।